है कि पहले हमारे जो इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्री जो होते थे, चीफ इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्री, इनको इतना ज़्यादा पावर था कि किसी भी इंडस्ट्री में अगर कुछ अनफेयर काम हो रहा है या अनसेफ वर्क हो रहा है, जहाँ काम करते हैं कर्मचारी वहाँ सुरक्षित नहीं हैं, तो उन्हें जाकर कारखाने को बंद करने का तक पावर था। उद्योगपतियों ने एक हल्ला शुरू किया पूरा देश में कि नहीं इंस्पेक्टर राज है, इंस्पेक्टर राज है, मतलब वो शोषण करते हैं इस कानून के माध्यम से, अधिकार के माध्यम से। सच ये नहीं था, लेकिन सरकार उससे बहुत जल्द कन्विंस हो गई और उन्होंने अब तय किया है कि नहीं, अचानक कोई भी विजिट कोई कंपनी में नहीं जाकर कर सकता है। तो ये सही बात है कि सरकार का तो यही अभी प्राथमिकता है या फोकस है कि यूनियन ख़त्म ही हो जाए, इसलिए कि जब वो कैपिटल को इस तरह से खोलकर सपोर्ट करेगी उद्योगपतियों को, प्रो कैपिटल और डिसीजन लेगी, प्रो कैपिटल कानून बनाएगी, तो ऑफकोर्स इसका तो मजदूरों पर असर पड़ेगा नेगेटिव और यूनियन कमज़ोर होगी। अनऑर्गेनाइज्ड का मतलब केवल इंडस्ट्री हमारा फोकस नहीं है, दुकानों में भी काम करने वाले के साथ शोषण हो रहा है। ये जो ठेला और इस पर काम करते हैं उनके यहाँ भी होम वर्क बेस वर्कर जो है हमारे हैं, घरों में काम करने में उनका भी शोषण हो रहा है। और आप देखिए ये बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लोग हैं, जो महिलाएँ बेचारी ईंटें लाद करके पीठ पर बच्चे को पकड़ी हुई चली जाती है उस छत के ऊपर में, सीमेंट का काम करती है, रोड कंस्ट्रक्शन में, तो कई जगह शोषण हो रहा है जहाँ उसको कोई सोशल सिक्योरिटी नहीं दी जा रही है और सरकार की नज़र भी नहीं जा रही। कितना दुर्भाग्य है कि इस देश का नागरिक वोट के लिए वहाँ लोग जाते हैं, इसके बाद कोई देखने नहीं जाता है उसको।
नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। आज हम बात करेंगे जो झारखंड इंटेक के प्रदेश अध्यक्ष हैं राकेश्वर पांडे जी, और इतना ही नहीं, इनका परिचय ये है कि कुल्हान के साथ साथ देश भर में कई 25 से 30 जो है जो कंपनियां हैं उसमें जो है यूनियन को लीड करते हैं और काफ़ी और भी इनका इम्पोर्टेंट रोल है। तो आज हम मजदूरों की बात करेंगे और आपने देखा होगा कि देश भर में अभी जो मजदूरों को लेकर जिस तरीके से सरकार ने Labour Law का संशोधन कर रही है और बहुत कुछ नियम कानून चेंज हो रहा है, जिसको लगातार इसमें ट्रेड यूनियनों की भूमिका जो है उसमें महत्वपूर्ण हो जाती है। तो आज हम उन बातों को भी समझेंगे और जो है उससे भी जो भी मजदूरों से जुड़ी बात है उस पर भी बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले सर आपका बातचीत करने के लिए स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.
और और अभी जो बंद बुलाया गया है वो लगातार, हालांकि आप लोग पिछले चार पाँच साल से जो है जिस तरीके से सरकार Labour Laws को लेकर संशोधन कर रही है, क्या खतरा दिख रहा है और मजदूरों को जो है किस तरीके से जो है अभी ट्रेड यूनियन की भूमिका महत्वपूर्ण है, कहाँ कहाँ खतरा दिख रहा है इसलिए कि लगातार
हम थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में जाएंगे कि ये भारत जब हम लोग आज़ाद हुआ था तो इसको संविधान के दृष्टिकोण से एक वेलफेयर स्टेट है ये, और वेलफेयर स्टेट में जो बुनियादी सुविधाएं हैं, बुनियादी जो फैसिलिटीज़ हैं, वो सभी लोगों को मिलना चाहिए। और हर सरकार की सबसे पहली जिम्मेदारी होती है, उसकी प्रायोरिटी में, प्राथमिकताओं में होना चाहिए कि समाज का जो वीकर सेक्शन है उसके तरफ थोड़ी उसका झुकाव होना चाहिए। है कि पहले हमारे जो इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्री जो होते थे, चीफ इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्री, इनको इतना ज़्यादा पावर था कि किसी भी इंडस्ट्री में अगर कुछ अनफेयर काम हो रहा है या अनसेफ वर्क हो रहा है, जहाँ काम करते हैं कर्मचारी वहाँ सुरक्षित नहीं है, तो उन्हें जाकर कारखाने को बंद करने का तक पावर था, वो चाहे तो जा सकते हैं। उन कंपनियों में, उन कंपनियों को निर्देश होता था कि चीफ इंस्पेक्टर फैक्ट्री का और डीएलसी का वहाँ गेट में फ़ोटो लगा होना चाहिए, और जो फ़ोटो लगा रहना चाहिए वहाँ पर अपना नंबर उनका रहता था, और उनको कोई भी गेट कीपर भी उनको चेक नहीं करे, उनको कोई रोके भी नहीं कि आप कंपनी में कौन जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। सभी कर्मचारी को कंपनी को पता होना चाहिए चीफ इंस्पेक्टर फैक्ट्री हैं, डिप्टी लेबर कमिश्नर है, लेबर सुपरिटेंडेंट है, उनको अलाउ करना चाहिए जा करके।
लेबर
अभी क्या कानून हो गया है कि अभी उद्योगपतियों ने एक हल्ला शुरू किया पूरा देश में कि नहीं इंस्पेक्टर राज है, इंस्पेक्टर राज है, मतलब वो शोषण करते हैं इस कानून के माध्यम से, अधिकार के माध्यम से। सच ये नहीं था, लेकिन सरकार उससे बहुत जल्द कन्विंस हो गई और उन्होंने अब तय किया है कि नहीं, अचानक कोई भी विजिट कोई कंपनी में नहीं जाकर कर सकता है। उनको पहले लॉटरी निकालना पड़ेगा, उनका एक लिस्ट बनेगा, वो जब चाहेंगे तब किसी कंपनी में नहीं जा सकते हैं।
नहीं जा सकते।
अब देखिए कितना बड़ा नुकसान हो गया इसमें। कौन सी ऐसी कंपनी है जिसको पता होगा कि अगर लेबर सुपरिटेंडेंट आने वाले हैं या चीफ इंस्पेक्टर फैक्ट्री आने वाले हैं तो अपने कंपनी में असुरक्षित जगह रहेगा बना कर, वो ठीक कर देगा। अगर ऐसे कोई कर्मचारी काम करते होंगे जिनको मिनिमम वेज न दिया जाता होगा, उसको बाहर रखेंगे, उस दिन बुलाएंगे ही नहीं, तो फिर कैसे खामियां और गलतियों को पकड़ सकते हैं। देखिए कितना बड़ा नुकसान ये हो गया। इस तरह से पहले स्ट्राइक स्ट्राइक करने के लिए हम लोग के बहुत कानून में प्रावधान था, अंतिम हथियार था मजदूरों का, और एक्चुअली ये ओरिजिनली आईएलओ से शुरू हुआ था, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में बना था। भारत चूँकि हमारा मेंबर कंट्री है तो एडॉप्ट हम लोग किए थे, तो हम लोग के यहाँ अधिकार थे। अभी आप स्ट्राइक नहीं कर सकते हैं कल कारखाना में, चाहे हमारी वो मांग माने या ना माने। और देश में कोर्ट कचहरी के माध्यम से अगर चाहें कि मजदूरों की आवाज़ को आप ये कर सकें, पहुंचा सकें सही जगह पर या उनका अधिकार ले सकें, बहुत मुश्किल है। इतने लेवल हैं कोर्ट के, इतने लेवल हैं कि वहाँ तक पहुँचते पहुँचते तो कई मजदूर रिटायर हो जाता है, चला जाता है
मतलब हर तरह के अधिकारों को ख़त्म किया जा रहा है।
करीब करीब। और
अ, और इसमें हम बता रहे हैं क्या यूनियन की जो एक तरह के मतलब एग्जिस्टेंस से जो अ, वो बचे रहेंगे या सरकार यूनियन को भी अब ख़त्म कर दी कि मजदूर और जो कंपनी वही दो बीच में रहे, जो पुल का काम करते थे, कहीं ना कहीं लगता है कि यूनियन का भी पैर कतर कतरा जा रहा है और इससे क्या दुर्प्र दुष्प्रभाव क्या पड़ेगा?
ये तो क्वेश्चन आपका बहुत ही बढ़िया है, बहुत वैलिड क्वेश्चन है। तो ये सही बात है कि सरकार का तो यही अभी प्राथमिकता है या फोकस है कि यूनियन ख़त्म ही हो जाए, इसलिए कि जब वो कैपिटल को इस तरह से खोलकर सपोर्ट करेगी उद्योगपतियों को, प्रो कैपिटल और डिसीजन लेगी, प्रो कैपिटल कानून बनाएगी, तो ऑफकोर्स इसका तो मजदूरों पर असर पड़ेगा नेगेटिव और यूनियन कमज़ोर होगी। लेकिन इसका एक दूसरा अपोजिट साइड है, every action there will be equal and opposite reaction. Newton's third law कहता है कि आप जितना जोर से दीवार पर बॉल को फेंकेंगे उतना ही जोर से वापस आएगा।
उतना ही तेजी से लौट कर
तो ये जो शोषण की प्रक्रिया अगर सरकार सरकार शुरू करेगी और दबाने की कोशिश करेगी मजदूरों को, श्रमिकों को, तो उसका रिवर्ट होगा।
एक्शन होगा उसका और और यूनियन मजबूत हो जाएगी। ये यूनियन का आविष्कार जो हुआ था या जन्म हुआ था या जब यूनियन फॉर्मेशन हुआ था, उस समय की हालात भी यही थे।
जी।
इतना एक्सट्रीम शोषण हो चुका था कि अपनी आवाज़ उठाने के चलते उनके ऊपर गोलियां बरसाई जाती थी, खून खराबे होते थे, उनको मार दिया जाता था, फेंक दिया जाता था। परिणाम क्या हुआ? आज पूरी दुनिया में ट्रेड यूनियन मूवमेंट चल रहा है। अपने भारत में हम लोग सभी ट्रेड यूनियन के लोग एक जगह इकट्ठा हैं। इसके पहले आज तक कभी भी भारत के सभी ट्रेड यूनियन एक मंच पर नहीं आई थी।
सर बात हम थोड़ा झारखंड और कोल्हान की करेंगे। ये पूरे देश के संदर्भ में है। संदर्भ में ये है कि अब धीरे धीरे जो अस्थाई नौकरियों जिसे हम परमानेंट कहते हैं वो खत्म होता जा रहा है और मुझे लगता है, हो सकता है आंकड़े जो भी है, मुझे लगता है अगर सत्तर प्रतिशत अगर कंट्रैक्ट लेबर हैं तो तीस परसेंट ही अस्थाई में है। और तो उनके हक का सवाल कौन उठाएगा? कंपनियों में ज़्यादातर ये देखा जाता है कि भाई जो यूनियन है वो तो परमानेंट की लीड करती है, आप इसलिए कि कोल्हान में सबसे ज़्यादा यूनियनों को लीड करते हैं, तो संख्या उनकी ज़्यादा है, समस्या सबसे ज़्यादा उनकी है, हकमारी जो है कंट्रैक्ट जो लेबर है उनकी हो रही है, वैसे में उनके हितों का रक्षा कौन करेगा?
उनकी हितों की रक्षा भी हम ही लोग करेंगे और हमारा ही दायित्व है। और आज जो ये कंट्रैक्ट लेबर के सामने इशू आया है, ये इशू कभी परमानेंट एम्प्लॉय के साथ था, यही स्थिति से गुजरा था परमानेंट एम्प्लॉय भी। लेकिन जब उसका संगठन बना, यूनियन बनी, तो पिछले पचास सौ सालों में लड़ाई लड़ी गई और आज स्थिति ऐसी है कि एक परमानेंट एम्प्लॉय के पास कार भी है, घर में सब कुछ संसाधन उनके पास जीने के लिए है। ये ट्रेड यूनियन मूवमेंट का then है, ये मजदूर आंदोलन का और उनकी यूनिटी का ये परिणाम है। ऐसे कोई कृपा करके प्रबंधन के लोगों ने नहीं दिया है, बुला बुला के नहीं दिए हैं कि इतना ग्रेड लीजिए, इतना बोनस लीजिए, ये सब लड़कर लिया गया है। अभी उसी परिस्थिति में फिर हमारा कंट्रैक्ट लेबर है और आप सही कहे, सत्तर के अभी पचहत्तर अस्सी परसेंट हो गए हैं करीब करीब। ये बहुत बड़ी चुनौती ट्रेड यूनियन उनके सामने है। लेकिन हर जो नेशनल सेंटर हमारा है या हमारा जो राष्ट्रीय कमेटी है, हमारी स्टेट की कमेटी है, उसमें सबसे ज़्यादा फोकस अभी इसी पर है। असंगठित क्षेत्र में वो लोग संगठन बनाना शुरू किए हैं, काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। और जब उनका हम संगठन बना लेंगे, जब वो हमारे साथ सब लोग जुड़ जाएंगे तो उनकी लड़ाई लड़ेंगे और फिर उनका भी हक डिमांड करेंगे कि नहीं, उनका भी हक देना पड़ेगा आपको।
इसके
यह सही बात है कि सरकार ने, आप सोचिए कि नीम स्कीम सरकार ने ला रही है कि नहीं आप ट्रेनिंग में रह करके आप काम कर सकते हैं दो चार पाँच साल।
वो तो एक बहुत बड़ा सोशल,
फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट सरकार लेकर आ रही है राज्य में, सरकार को सपोर्ट करना चाहिए, उद्योगपतियों को रोकना चाहिए कि नहीं लोगों के साथ ऐसा कैसे व्यवहार कर सकते हैं, मजदूरों के साथ, मजदूरों के साथ कैसे आचरण अपना सकते हैं कि दो साल चार साल में नौकरी छोड़कर चला जाएगा, कहाँ जाएगा बाल बच्चा परिवार लेकर। ये गवर्नमेंट को करना था और मजदूर के साथ खड़ा होना था, यूनियन के साथ खड़ा होना था।
बल्कि उन्हें बोनस दिया जा रहा है, और कंपनियों को सपोर्ट कर रही है, नीम स्कीम के नाम पर बाकायदा उन्हें बोनस दिया जा रहा है।
अनफॉर्चुनेटली सरकार अपोजिट साइड में खड़ी है, कंपनियों को सपोर्ट करी खुलेआम, बिल्कुल शोषण दिया जा रहा है, शोषण किया जा रहा है उनका। लेकिन अल्टीमेट जो हमने पहले आपको बोला था कि शोषण का कहीं ना कहीं एक अंत होता है, फिर ये मजदूर भी जब इकट्ठा होंगे और इन मजदूरों के बगैर ये कंपनी चलने वाली नहीं है। आज के दिन में अगर भारत के जितने कंट्रैक्ट लेबरर्स हैं ये सपोर्ट ना करें तो कोई उद्योग नहीं चलने वाला है, सरकारी प्रतिष्ठान भी नहीं चलने वाले हैं।
हम्म।
सरकार के जो ऑफिसेस हैं, गवर्नमेंट के ऑफिसेस, वहाँ भी कंट्रैक्ट काम कर रहा है।
उनके अंदर भी तो वहीं पर तो हो रहा है, और वहाँ मिनिमम मजदूरी, P F E S I जैसी चीज़ें कुछ है ही नहीं, है ही नहीं, कुछ भी नहीं है गवर्नमेंट ऑफिस में।
करे है ही नहीं, सोशल सिक्योरिटी की बात भी नहीं सोच सकते हैं। तो जिस देश में गवर्नमेंट के ऑफिसेज में जहां बड़े बड़े मिनिस्टर बैठते हैं, आईएएस अफसर बैठते हैं, ब्यूरोक्रेट्स बैठते हैं, अगर वहां भी कोई कंट्रैक्ट लेबर काम करता हो और उसको सोशल सिक्योरिटी पूरी ना मिलती हो, उसको बोनस ग्रेड प्रॉपरली नहीं मिलता हो, मिनिमम वेज नहीं मिलता, तो कितना ये दुर्भाग्य की बात है। वहीं पर तो सबको प्रोटेक्टेड फील करना चाहिए, लेकिन वहाँ के भी हालात हैं। लेकिन दूसरा साइड अपोज अगेन हम कहेंगे कि हम लोग इस क्षेत्र में शुरू कर दिए हैं काम करना। अभी देखेंगे आप यहाँ पर लफार्ज एक सीमेंट कंपनी है, अभी नुवोको हो गया है, वहाँ पर हम कंट्रैक्ट लेबर का ग्रेड साइन करते हैं। मिनिमम वेज जो होता है उससे पच्चीस तीस परसेंट अधिक देते हैं। यहाँ टाटा की कंपनी है, टी एस डी पी एल बोलते हैं, टाटा स्टील डाउन, वहाँ के करीब हम चार पाँच सौ लोगों को कंट्रैक्ट लेबर को परमानेंट नौकरी किए हैं। तो अब आंदोलन शुरू है, लेकिन डिफिकल्ट है। उसमें कंट्रैक्ट लेबर का सपोर्ट चाहिए, सहयोग चाहिए, उनको यूनियनाइज होना पड़ेगा, एक संगठन में जुड़ना पड़ेगा, और तब उनकी लड़ाई संगठन लड़ सकती है। तो ये दोनों का पहलू है।
तो आप लोग उस जोड़ने के लिए तैयार हैं? बाकी जो
हम लोग जोड़ना शुरू कर चुके हैं ऑलरेडी, और यही हमारा पॉलिसी डिसीजन हुआ है कि अभी सारा फोकस हम लोग का अनऑर्गेनाइज सेक्टर होगा। अनऑर्गेनाइज सेक्टर का मतलब केवल इंडस्ट्री हमारा फोकस नहीं है, दुकानों में भी काम करने वाले के साथ शोषण हो रहा है। ये जो ठेला और इस पर काम करते हैं उनके यहाँ भी होम वर्क बेस वर्कर जो है हमारे हैं, घरों में काम करने में उनका भी शोषण हो रहा है। और आप देखिए ये बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लोग हैं, जो महिलाएं बेचारी ईंटें लाद करके पीठ पर बच्चे को पकड़ी हुई चली जाती है उस छत के ऊपर में, सीमेंट का काम करती है, रोड कंस्ट्रक्शन में, तो कई जगह शोषण हो रहा है जहाँ उसको कोई सोशल सिक्योरिटी नहीं दी जा रही है और सरकार की नज़र भी नहीं जा रही। कितना दुर्भाग्य है कि इस देश का नागरिक वोट के लिए वहाँ लोग जाते हैं, इसके बाद कोई देखने नहीं जाता है उसको।
एक मेरा सवाल अंतिम में रहेगा, हम खाली कोल्हान की बात करेंगे तो पिछले पाँच सालों या दस सालों में कई बड़ी कंपनियां बंद हो गई हैं और जिसमें टायो भी है, केबल भी है। केबल के लोग आपके पास भी आए थे, नीलामी की प्रक्रिया शायद रुक गई है जो सुप्रीम कोर्ट में, कि आपसे वो रास्ता के लिए कोई अधिग्रहण हो जाए, टाटा स्टील ले ले, आप किस तरीके से देखते हैं? क्या केबल को टाटा स्टील को लेना चाहिए? अच्छा, क्या इसमें कोई आप पहल करेंगे कि एक प्रतिनिधि मंडल आपके पास आया था?
पहली बात आपको बताएं कि भारत में जितनी भी कंपनियां बंद हुई हैं या कोल्हान में जितनी कंपनियां बंद हुई हैं, उन कंपनियों में मजदूरों का कोई दोष नहीं था। इधर कोई भी ऐसी इंडस्ट्री नहीं है जहां कर्मचारियों ने स्ट्राइक करके कारखाने को बंद कर दिया और मैनेजमेंट के लोगों ने मजबूर होकर कंपनी को बंद किया। ये जितनी भी कंपनियां बंद हुई हैं वो मिसमैनेजमेंट की वजह से बंद हुई हैं। भारत सरकार के भी जो प्रतिष्ठान है लॉस करते हैं वो मिसमैनेजमेंट है, उसमें यूनियन की कोई भूमिका नहीं है, खामियाजा मजदूर भुगतता है।
खामियाजा लेकिन मजदूर भुगत।
उन्हें चाहिए मैनेजमेंट में चेंजेज लाना, उनको चाहिए मैनेजमेंट में चेंजेज लाकर कंपनी को मुनाफे में चलाना, लेकिन वो करते क्या है कि उस कंपनी को बंद कर देना आसान समझते हैं, वो अपने आप को एबल नहीं समझते हैं। लेकिन अभी जो केबल की बात आपने कही है, केबल कंपनी तो पहले ही टाटा कंपनी टेक ओवर कर लिया होता, कंपनी इंटरेस्टेड था, हम लोग सब लोग सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन केबल कंपनी में दुर्भाग्य यह है कि वहाँ दो भाग में हमारे मजदूर बटे हुए हैं। एक भाग ऐसा है जो आर आर केबल को सपोर्ट करता है, एक भाग ऐसा है जो रिटायर्ड लोग हैं, वो चाहते हैं कि कंपनी ना खुले, उनका घर वैसे ही उन्हीं के पास रह जाए ताकि उनको हैंडओवर ना करना पड़े। तो इतनी कॉम्प्लिकेशन है कि इसकी वजह से बेसिक रास्ता बड़ा सिंपल है।
बेसिक रास्ता क्या होना चाहिए आपके समझ से? आप किस तरीके से रास्ता निकलेगा? एक तो कोर्ट है,
अभी रास्ता निकल जाएगा, अभी रास्ता निकल जाएगा। अभी तो रिजेक्ट कर दिया गया है उनका प्रपोजल, उसको ऑक्शन करने का, बंद करने का ऑप्शन को, ऑप्शन खत्म हो चुका है। अब दोबारा नए सिरे से प्रमोटर्स को इनवाइट किया जाएगा और उसमें जो लेटर ऑफ इंटरेस्ट मंगाया गया था उसमें टाटा की लॉन्ग प्रोडक्ट कंपनी दी हुई है। अब ये कोर्ट में जाकर के सब मजदूर का जो प्रतिनिधि हैं वो लोग बात को उठा रहे हैं और फिर हम लोग प्रयास करेंगे नहीं कंपनी को खुले दोबारा। तो जाना तो पड़ेगा कोर्ट के थ्रू ही, लेकिन कोर्ट के थ्रू जाने में हमको पूरा भरोसा है कि टाटा का जो ये होगा प्रपोजल होगा वो सबसे अच्छा होगा। और टाटा को कंपनी चलाने का जितना लंबा एक्सपीरियंस है या जितना ट्रस्टवर्दी अभी भी है इंडस्ट्री में, उतना ये दूसरी कंपनियां नहीं हो सकती हैं। और हम लोग टाटा को सपोर्ट करेंगे और हमें भरोसा है कि टाटा उस कंपनी को टेक ओवर करेगी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और हम भी ऐसी उम्मीद करते हैं कि फिर से जो कंपनियां, वो केबल हो, टाई हो, चाहे बाकी भी देश में अगर कंपनियां जो बंद हैं वो फिर से शुरू हो जाए जिस भी रास्ते से, और ताकि मजदूरों को आप देख रहे हैं कि सरकार के सामने या देश के सामने सबसे बड़ी अगर कोई समस्या है तो वो बेरोजगारी की है। अगर कंपनी चालू होती है तो लोगों को रोजगार मिलेगा और डायरेक्ट या इनडायरेक्ट बहुत सारे लोगों को उससे घर परिवार चलेगा। तो हालांकि वो रास्ता निकलना चाहिए। दूसरी बात, जिस तरीके से हमारी बातचीत हो रही थी और आप सभी भी देख रहे हैं कि लगातार जिस तरीके से नियम कानून चेंज हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं मजदूरों का हक मारी हो रहा है। अब बहुत पहले आपने सोचा होगा कि आठ घंटा से बारह घंटा कर दिया गया, अभी परफॉर्मेंस बेस मतलब आप जितना परफॉर्म करेंगे उतना ही आपको मिलेगा। वैसे में बहुत सारा ऐसा हो रहा है कि बारह घंटा करने के बाद भी आप मिनिमम मजदूरी जो है वो आपको नहीं मिल पा रहा है और कहीं ना कहीं मिनिमम मजदूरी का भी कंसेप्ट खत्म करने की कोशिश हो रही है बहुत सारे सेक्टर में। आपने देखा था पिछले दिन एक आंदोलन हमने दिखाया था जो मेडिकल कंपनियों की थी, एमआर जो थे मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव वो लोग कर रहे थे और इसी कानून का वो विरोध कर रहे थे। तो इसी तरीके से हालांकि अपने हक के लिए आपको कहीं ना कहीं संघर्ष करना होगा और उसमें ट्रेड यूनियन की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। तो इसी तरह सोशल संवाद के लिए मैं शशि भूषण, हमारे सहयोगी श्री राममूर्ति के साथ सोशल संवाद न्यूज़ झारखंड। धन्यवाद।